एक और बड़ी कबर सामने आ रही है जो MPK पुजारी आज विधान सभा का घेराफ कर सकते हैं अपनी समस्याओं को लेकर विधान सभा का घेराफ किया जाएगा पुजारियों के संगठन ने घेराफ का फैसला किया है मेरी साहियों की लगातार हमारे साथ बनी हुई अमितांशी आज पुजारी जो है हला बोलते हैं विधान सभा करेंगे क्या कुछ मांगे हैं जिसके चलते घेराफ किया जाएगा विधान सभा का बिलकुल देखिए मरवदेश के तमाम पुजारी संगठन है आज सुबह 11 बजे विधान सभा का घेराओ करने के लिए पहुचेंगे लेकिन कॉंग्रिस का मंदर पुजारी प्रकोष्ट का समर्थन इन पुजारी संगठनों को मिल गया है और आज उनके साथ मिलकर वो यहाँ पर घेराफ करते हुए नजर आएंगे देखी कई मांगों को लेकर यहाँ पर तमाम पुजारी संगठन अब मैदान में उतर चुके हैं सबसे महत्पूर्ण यह है कि कलेक्टर और तैसिलदार का जो कंट्रोल अभी मंदिर और पुजारीयों के मंदिरों पर है उसको सबसे पहले हटाया जाए क्योंकि उनका ऐसा म कोई मदद नहीं की जा रही है इसलिए आज विधानसबा का घेराफ करने के लिए तमाम पुजारी संगठन यहाँ पर निकले हुए हैं और देखे कॉंग्रिस का समर्थन मिल गया है कॉंग्रिस ने विपक्ष को पूरी तरीके से विपक्ष में होने के नाते पुजारी ने पहुंचेंगे लेकिन विधानसबा के आज पास अगर हम बात करें तो धारा 144 लागू है और यहाँ पर किसी को भी धरना प्रदर्शन या घेराफ करने की अनुमती नहीं है तो जाहिर सी बात है भारी पुलिस बल बड़ी संख्या में यहाँ पर तैनात रहेगा और जो है कहीं ने कहीं आखिए अखिशा कि जब गेराफ किया जाए कैसी तस्वी निकल कर सकते हैं